हेलो हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे Raveena Rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाएंगे pitra Paksh के लिए। ये मैंने 2 लीटर दूध लिया है और इसको बॉईल करने के लिए इसमें चावल और तुलसी के बीज, सब्जा के बीज डाल दिए हैं। वो क्लिप मेरे से निकल गई और पहले ही मैंने इसमें डाल दिए। और हम pitra Paksh के लिए सब खाना बनाएंगे, थाली बनाएंगे pitra Paksh के लिए। मैंने तेल लिया है, उसमें जीरा और कड़ी पत्ता डाल दिया है और सूखे मसाले डालेंगे। इसमें हम लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं करेंगे। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और 2 हरी मिर्च काट के डाल देंगे। ये हम pitra Paksh के लिए पूरी थाली तैयार करेंगे। और लाल मिर्ची पाउडर, तीखा कम खाते हैं तो थोड़ा डालिए, ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालिए। मैं 2 मिर्ची काट के डाल दूँगी। अब इनको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मैंने टमाटर प्यूरी डाली है, टमाटर को पीस लिया है और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा मसाला भून के तैयार हो गया है और अब हम इसमें आलू की सब्ज़ी बनाएंगे। आलू मैंने काट के रख लिए थे, अब इसमें आलू डाल देंगे और सारे आलू डाल दिए हैं। अब इसमें हम मिक्स करेंगे अच्छे से और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें मिक्स करने के बाद अब इसमें हम हरा धनिया डालेंगे और हरे धनिया को भी मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम 2 कटोरी पानी डालेंगे। इसमें 2 कटोरी पानी डाल दिया। अब इसमें इसको भी मिक्स करने के बाद हम अब इसको ढक के पका लेंगे 3 सीटी आने तक। इधर हमारा आलू तैयार होता है, दूसरी तरफ हम आटा लगा लेते हैं। देखिए मैंने ये आटा लिया है, इसको गूंद लेंगे अच्छे से। और ये मैंने थोड़ा ऑयल लिया है जिससे हमारा बैटर सूखे नहीं, हमारा आटा। और दूसरी तरफ मैं ये खीर हमारी पक गई है, इसमें हम चीनी डालेंगे। 1 कटोरी मैंने भर के चीनी डाली है। 2 लीटर दूध था और पाव चावल था। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे और इलायची पाउडर डाल देंगे और सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। दूसरी तरफ हमारे दूसरी सब्ज़ी की तैयारी करते हैं। मैंने तेल में जीरा और वही कड़ी पत्ता और सूखे मसाले डाल दिए हैं। बारी बारी से जीरा, धनिया और हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे।
थोड़ा भूनेंगे और इसमें हम फिर से वही टमाटर प्यूरी डालेंगे, क्योंकि पितृपक्ष में हम लहसुन प्याज नहीं डालेंगे ना, इसीलिए हमने सिंपल जीरे और सूखे मसाले से तैयार करेंगे। देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी बनकर हमारी रेडी हुई है, बिना प्याज और लहसुन के भी। इनको डाल के मिक्स करके इधर पकने देंगे। दूसरी तरफ हम पूरी उतार लेंगे। ऑयल हमने गरम कर लिया था पहले ही। मैंने आज पितरों के लिए पूरी थाली तैयार की है। आप भी ज़रूर ट्राई करना, अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। इधर हमारी पूरी भी तैयार हो गई। दूसरी तरफ मैंने जलेबी लिया है, उसमें ब्रेड की जलेबी बनाई है। कैसे बनाई है देखिए। मैंने ब्रेड में कॉर्नफ्लावर डाला है और दही डाला है और दूध डाल के इसका बैटर बना लिया है। और ये मैंने पाइपिंग बैग में डाल के इसको निकाल लेंगे उसका। देखिए एक एक करके हम निकाल लेंगे इस तरह से। उसमें कुछ नहीं है बैटर में। और ये हमारी जलेबी ब्राउन होगी, इसको निकाल लेंगे। और चाशनी भी मैंने पहले रेडी कर ली थी, एक तार की चाशनी बना ली थी। अब जलेबी को हमने चाशनी में डाल दिया है और अब इनको हम निकाल लेंगे, सर्व करेंगे। देखिए हमारी कितनी टेस्टी जलेबी बनकर तैयार हुई है। ये भी मैंने पितरों की लीजिए। अब हम थाली लगा लेते हैं। इसमें खीर है, आलू की सब्जी है, तोरी की सब्जी है, गुलाब जामुन है और जलेबी है और पूरी है। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और ट्राई ज़रूर करना। Bye guys.